अभी मेरे आतुमें भाई वीवो की तरफ से आने वाला अफोर्डेबल 5G फोन T2X 5G अब लिटरली ये ओवर रेटेड फोन लगा मेरे को भाई काफी ज्यादा 13,000 रुपे की प्राइज में आने वाला फोन और इतना ज्यादा लैग और पर्फोर्मेंस वाइस काफी पीछे है सबसे पहले सिधा हम बिल्ड और डिजाइन की बात करते है तो पीछे की सारी आप देखते हो तो यार काफी अच्छा आपको डिजाइन यूनीक सा देखने को मिलता है थोड़ा बहुत उसी के लावा नीची की तरफ वीवो की ब्रैंडिंग आपको देखने को मिलेगा औ इतने बड़े बड़े कैमरा सेंसर देख कि यह मत सोचना कुछ अच्छी खासी अलग लेवल की फोटो कीच देगा प्राइमरी सेंसर 50 मेगा पिक्सल का है सेकेंडरी सेंसर मैक्रो वाला है वह 2 मेगा पिक्सल का है और उसी के अलावा LED आपको यहाँ पे फ्लेश लाइड द देखने को मिलने वाला है और नीचे की साइड बात करें तो स्पिकर गिल देखने को मिलेगी चार्जिंग पोट डेफिनेटली टाइप सी है और माइक आपको देखने को मिलेगा प्राइमरी उसी के लावा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा 3.5 mm जैक लेफ्ट साइड बिल्कुल क्लीन है और उपर की साइड बात करें तो सिम ट्रे देखने को मिलने वाली आपको जो कि एक हाइब्रीड सिम ट्रे इसका मतलब दो सिम या फिर एक सिम और एक मेमरी कार आप यूज कर पाऊगे 5G फोन है तो डेफिनिली 5G सिम यूज कर पाऊगे उसी के साइड म अगर आप आउट्डोर जाते हो तो थोड़ी आपको कम लग सकते है थोड़ी बहुत बट फिर भी ठीक है काम चल जाएगा उसी के लावा डिस्पले आपको मिलने वाले है 6.7 इंच की एक IPS LCD पैनल 60Hz के साथ आता है और उसी के साथ अगर हम थोड़ा साइड वाइड करते है अगर परफॉर्मेंस वाइस बताऊं तो आप मेन्यू बी स्क्रोल कर रहा हो ना तो भी आपको थोड़ा लैक देखने को मिल सकते है अन्रिस्पॉंसिव से हो जाते कभी कबाई डिले देखने को मिल जाते कभी कबाई उसी के लावा है और एक बार हम रैम बताएं तो इसमे को इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलने वाली रैम को आप एक्सपेंड कर सकते हो 4GB एक्स्ट्रा तक उसी के लावा आपको भाइस में 5000 एमेच की बैटरी देखने को मिलने वाली है और 18 वोट का फास्ट चार्जर इंबॉक्स नहीं मिलने वाला है मतलब बॉक्स के अंदर ह सबसे पहले ग्राम इसका नहीं मिलने वाला है उसी के लावा सिम्टर इजेक्टिंग टूल देखने को मिलने वाला है उससे जदधा क्या यह एक्सपेक्ट कर लोगे अगर हम वेट वाइज मेरे इसाब से ठीक है 184 ग्राम इसका वेट है तो वेट वाइस इतना ज्यादा है भी नहीं लगता और काफी जादा फोन तो हैंडी है मतलब ठीक ठाक है परफॉमेंस वाइज मेरे को बस थोड़ा लगा बागी अगर हम थोड़ा फ्रेंट कैमरा की बात कर ले तो एट मगा पिस्कल का फ्रेंट कैमरा देखने को मिलने वाला है सो कैमरा सेटम में आपको नाइ अब चलो गेमिंग पर्फॉमेंस की बात कर लेते क्योंकि गेमिंग पर्फॉमेंस से आपको पता से जाएगा कि हाई-end पर्फॉमेंस वाले टास्क की बिल्कुल भी पर्फॉर्म नहीं कर सकता है तो गेमिंग मैं कर रहा था है या पर भाई देख सकतो काफी जादा लैग बगार आपको देखने को मिलने वाला है और काफी जादा फ्रेम ड्रॉप्स मतलब लेटरली इतना जादा डिले भाई लेटरली फाइव जी फोन है फाइव जी प्रोसेसर ज्यादा एफिशेंट होगा एस कंपर टू 4G प्रोसेसर के तो बट यार इसने तो बिल्कुली उल जाओ कैसी होगी बागी मेरे साबसे तो इसको ना प्रेफर करोगे तो जादा बैटर रहेगा इसके लावाब आईकू वगयरा के रियल मी वगयरा के थोड़ा बोत ओर रूपे देखे अच्छा वाला ही ले लो यार क्यों इस 13000 के अफोडेबल के नाम पे आर आप कुछ भ करने वाले हो तो वीडियो अडिटिंग करते हो गेमिंग करते हो तो यह तो भाई बिल्कुल सेहन भी नहीं कर पाएगा